न्यूज एटिन पर हिजाब मामले में लगा पचास हजार का जुर्माना करनाटा का के स्कूल्स में हिजाब मामले को जाती वात का अजेंडा बताकर इसे भड़काने की कोशिश की गई थी जो के रिलाइंस इंडरस्टीज के न्यूज एटिन चैनल पर यन बी डी एएस दा न्यूज ब्रॉडकास्टर्स एंड डिजिटल असोसेशन न्यू देहली ने चैनल के एंकर और निरुपक अमन चोपरा ने इस हिजाब की लड़ाई का समर्तन करने वाले स्टुडेंट्स को फिलिस्तिनी अलकाइदा के लिंक होने की जुटी खबर पहला अपने न्यूज पर और नीती सहीता उलंगन करने के आरोप में यन बी डी एस ने इन पर पचास हजार का जुर्माना डाल कर साथ दिन के अंदर अपने सभी विवादित बयाने न्यूज और वीडियो को चैनल से डिलिट करके समाज में शांती बनाए रखने की सूचना दी अब आपके शहर में राफमंदी रोड विजापूर यहां पर चीज मिलेंगे आपको लॉंग नेक्लिस बगड़ के शौर्स सभी हैट टो आपको सभी रेडिस आइटम मिलेंगी जेंग्स आइटम भी मिलेंगा एडी एंटी और ऑप्सटाइज सभी चीज है मिलेंगी पोल अब शौप पर विजिट करिये देखिये आपको सटिस्पेक्शन थाइंट्यू